हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं हूं सरिता और बहुत बहुत वेलकम करती हूं आप सबका Ranchi vlogger sarita में। तो फ्रेंड्स, आज है जीवित्पुत्रिका व्रत का नहाए और खाए, यानी नहाना और खाना। जी हाँ, जीवित्पुत्रिका व्रत जिसे जितिया भी बोलते हैं हम लोग के यहाँ बिहार में, और बिहार झारखंड में इसका नाम जितिया व्रत बोलते हैं इसको। और ये बेसिकली अपने बच्चों के लिए किया जाता है। तो बस आज सोमवार है और सोमवार के दिन इसका नहाया, नहाना और खाना है, जिसको नहाए खाए बोलते हैं। तो आज हम लोग बस नहा के और कुछ प्रसाद वगैरह अपने पितरों को चढ़ा के, पूर्वजों को चढ़ाते हैं। और उसके बाद कल से सुबह से सहरी खाने के बाद कल सुबह से ये व्रत स्टार्ट हो जाएगा। और इस जब बिहार झारखंड के से जो भी लेडीज़ हैं उनको, उन सभी को मेरी तरफ से हैप्पी जितिया और अच्छे से आपका व्रत संपूर्ण हो जाए। मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ बिना किसी रुकावट के निर्विघ्न आप लोगों का व्रत संपन्न हो। तो चलिए फ्रेंड्स, आप भी मेरे साथ देखिए कि मैं किस तरह अपने पूर्वजों को प्रसाद चढ़ाती हूँ और उनकी पूजा करती हूँ, और आप भी मेरे साथ इस व्रत में शामिल हो जाइए। तो फ्रेंड्स, आज से हमारे ये व्रत स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे मैं चढ़ा रही हूँ अपने बाथरूम में जो झुगनी का या जो जिसे घिया बोलते हैं उसका पत्ता रहता है, उस पे हमें चढ़ाना होता है सरसों की खली और सरसों का तेल। बट खली तो यहाँ मिली नहीं, तो मैंने सरसों को मिक्सी में पीस लिया था और उसी से मैं चढ़ा रही थी। और बेसिकली ये आंगन जहाँ पे गांव में हम लोग के यहाँ होता है तो खुले में आंगन में ये सब किया जाता है, बट यहाँ तो पॉसिबल नहीं है, आंगन है नहीं। और गीले कपड़ों में ही ये चढ़ाना होता है, तो जैसे नहा के और उसके बाद गीले कपड़ों में ही चढ़ाना होता है। तो मैं छत पे भी नहीं जा सकती थी गीले कपड़ों में, तो इसलिए मैंने सोचा कि बाथरूम में ही ये कर लिया जाए, चढ़ा दिया जाए। तो इस तरह मैं ये झुगनी का पत्ता भी मुझे बहुत ही मुश्किल से मिला था झिंगनी का, और खोज के लाई मैं उधर से <laughs> बगल में किसी ने लगा रखा था, तो वहाँ से मैं मांग के मेरी बेटी ले आई। और फिर मैं यहाँ पे ये कर रही हूँ और अपने पूर्वजों को प्रणाम करके यहाँ से मतलब हम लोग का स्टार्ट हो गया आज से। ये नहाते टाइम हम लोग को करना होता है, तो ये हम लोग करते हैं। और फिर अगरबत्ती वगैरह दिखा के फिर हम उन्हें प्रणाम करते हैं। और फिर ये जो तेल और जो ये सरसों का पेस्ट बच जाता है, फिर उसे हम लोगों को बाल में लगा के फिर बाल में शैम्पू करना होता है। तो वो वो क्लिप मैं नहीं आपको दिखा रही हूँ। तो उससे फिर मैंने बाल में लगा के और जो हमारी परंपरा है, चली आ रही है, उस परंपरा को तो हमें निभाना पड़ता है और हम लोग बहुत ही दिल से निभाते हैं। इसमें थोड़ी सी भी हम लोग गलती चाहते हैं कि ना हो, कुछ भी गलती ना हो। अगर गलती हो भी जाती है तो भूल चूक करके भगवान क्षमा कर दें। और फिर नहाने के बाद मैं आ गई थी यहाँ पे प्रसाद चढ़ाने के लिए। जो हमारा पूजा रूम होता है तो ये प्रसाद पूजा रूम में नहीं चढ़ाया जाता, बाहर ही चढ़ाया जाता है। तो ये पूजा रूम का जो मेरी बालकनी है तो उसी के लगी दीवार में चढ़ाना होता है तो यहीं पे मैं चढ़ा रही हूँ। और इसमें भी वही झिंगनी या घिवड़ा का पत्ता जो होता है, उसी पर चढ़ाया जाता है ये। वैसे तो हम लोग जैसे भगवान जी को कोई प्रसाद चढ़ाते हैं तो केले के पत्ते पर चढ़ाते हैं, बट इसमें जो नियम है वो नियम हम लोग करते हैं कि झिंगनी के पत्ते पे चढ़ाया जाता है। और सभी बहुत सारे लोग के अलग अलग कुछ होते हैं, बिहार में भी कुछ अलग अलग टाइप से होते हैं, कुछ लोगों को अलग अलग प्रसाद चढ़ाए जाते हैं, उनके अलग नियम होते हैं। बट हम लोग के यहाँ जो मेरी ससुराल में होती है, मैं वही नियम कर रही हूँ यहाँ पे। और हम लोग के यहाँ सिर्फ चूड़ा दही चढ़ाया जाता है, जिसे पोहा बोलते हैं बहुत सारे लोग, उसे लेकिन हम लोग उसे चूड़ा बोलते हैं, और दही और शक्कर ये हम लोग चढ़ाते हैं। और जो जिस भगवान को हम लोग चढ़ाते हैं उनका नाम होता है जीत और जितवाहन। जीत जितवाहन भगवान होते हैं, उनका नाम है। और इसकी कथा भी होती है, कथा मुझे नहीं आती, बट जो हमारी दादी नानी लोग हैं वो कथा भी करती हैं, बट यहाँ कथा करना तो पॉसिबल नहीं है, तो मैं सिर्फ प्रसाद चढ़ा रही हूँ। और इस पर्व को जीवित पुत्रिका व्रत भी बोला जाता है। जैसे आप कैलेंडर वगैरह में देखिएगा तो वहाँ भी इस व्रत के बारे में पूरी चर्चा रहती है और इसे जीवित पुत्रिका व्रत बोलते हैं। और ये खास करके अपने बच्चों के लिए ही किया जाता है कि हमारे जो बेटा हो या बेटी हो, ज़्यादातर तो बिहार में बोलते हैं कि बेटे के लिए किया जाता है, बट मैं अपने बेटे और बेटी दोनों के लिए ही करती हूँ, क्योंकि भाई बेटियाँ भी बेटों से कम नहीं होती हैं, दोनों ही हमारे बच्चे हैं। तो वही दोनों बच्चों के लिए किया जाता है ये, और उनसे आशीर्वाद लिया जाता है कि वो हमारे बच्चों की रक्षा करें और उन्हें लंबी उम्र दें। बेसिकली ये लंबी बच्चों की लंबी उम्र के लिए ही ये व्रत किया जाता है। और ये काफ़ी हार्ड व्रत है, इसमें हर साल अलग अलग टाइमिंग होती है। कभी शाम में व्रत खोलना होता है, कभी सुबह व्रत खोलना होता है। तो इस तरह से हर साल इसकी अलग अलग तिथि निकलती है। और इस बार तो ये काफ़ी हार्ड हो है, क्योंकि इसमें जैसे हम लोग कल सुबह सेहरी खाएंगे, सेहरी खाया जाता है, जैसे कुछ चाय वगैरह आप पी लीजिए या कुछ भी आपको जो भी खाना है, दही वगैरह या मीठा वगैरह या दवा वगैरह, वो सब अपना खा लीजिए सुबह में चार पाँच बजे के लगभग सूर्योदय से पहले। और फिर उसके बाद से पूरा निर्जल व्रत स्टार्ट हो जाता है, बिना एक बूंद पानी डाले मुंह में, और फिर पूरा दिन और फिर पूरी रात। और इस बार तो पूरा दिन, पूरी रात के बाद अगले भी पूरा दिन लगभग समझिए हो ही जाएगा, क्योंकि पाँच बजे व्रत खोलना है, पाँच बजे शाम में। तो समझिए कि दो दिन का पूरा निर्जल व्रत रहेगा ये। और बहुत सारे जो मेरी रिलेटिव्स हैं वो तो अभी से सोच सोच के डर रही हैं कि भाई कैसे पार लगेगा, कैसे हो पाएगा। बहुत इस बार हार्ड हो रखा है। तो बस भगवान का नाम लेके हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है। देखिए क्या होता है। देखा जाएगा, भगवान <laughs> नैया पार लगाएँगे। और जहाँ बच्चों की बात आती है तो फिर तो माँ कोई भी हार्ड व्रत करने के लिए तैयार हो जाएगी, कितना भी कठिन व्रत हो, अपने बच्चों की लंबी आयु के लिए तो कितना भी कठिन व्रत हो, माँ करती ही हैं। माँ के लिए तो दो दिन क्या तीन दिन भी अगर बोले फास्ट रखने, व्रत रखने तो रख लेगी। तो यही होता है, हम अपने बच्चों के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं। और फिर चलते चलते फ्रेंड्स आज की टिप, क्योंकि टिप के बिना तो वीडियो अधूरी है तो बस हरी मिर्च को बचाने के लिए सड़ने से इसके डंठल को तोड़ दीजिए और फिर उसे प्लास्टिक में पैक करके रखिए फ्रिज में। दो से तीन हफ्तों तक मिर्च बिल्कुल फ्रेश रहेगी, हरी हरी ताज़ी।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा आप कमेंट्स करके। और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो ला सकूं। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।